स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए mp board की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जो कि हो सकता है कि कुछ बच्चों को पसंद आए एंड कुछ बच्चों को पसंद ना भी आए। मैंने आपको बताया ही था कि दिसंबर में होनी है आपकी अर्धवार्षिक परीक्षाएं, डेट आपके आगे पोस्टपोन की गई हैं एंड उसके बाद होंगे आपके Pre board exam, उसके बाद आपके होंगे बोर्ड एग्जाम। तो जो Pre board examination होते हैं वो सब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि उसमें आपका पूरा सिलेबस आता है एंड उसका जो पेपर डिज़ाइन होता है वो पूरा बोर्ड एग्जामिनेशन के जैसा ही होता है। पर यहाँ पर mp board की तरफ से ऐसी अपडेट सामने आ रही है कि इस बार आपकी प्री बोर्ड परीक्षाएं करवाई नहीं जाएंगी। क्यों नहीं करवाई जाएंगी, क्या इसका रीज़न है, इससे आपका क्या नुकसान हो सकता है, आगे आपको बताता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिए। नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर ऑन करके रखिएगा। mp board examination से जुड़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुंच जाएंगी। अब देखिए अपडेट सामने आ रही है, इसकी हेडिंग आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि दिसंबर में होंगी आपकी अर्धवार्षिक परीक्षाएं, उसके बाद जो जनवरी महीने का टाइम रहता है उसमें होती है प्री बोर्ड हर बार की तरह। पर इस बार mp board ऐसा कह रहा है कि जनवरी में प्री बोर्ड ना करवा के बच्चों को हम प्रैक्टिस सेट पेपर दे देंगे, बच्चे उनसे प्रैक्टिस करेंगे, अगर उनको कोई भी दिक्कत सामने आती है तो वो अपने स्कूल्स में पूछ सकते हैं। अब प्री बोर्ड एग्जामिनेशन ना करवाने का mp board सबसे बड़ा रीज़न ये दे रहा है कि अभी नवंबर में होने हैं चुनाव, एंड चुनाव में जो काफ़ी ज़्यादा टीचर्स रहते हैं वो ड्यूटी में बिजी रहते हैं, जो स्कूल्स रहते हैं उनको भी वोटिंग बूथ बनाया जाता है, तो ऐसे में जो पढ़ाई है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है, पढ़ाई हो नहीं पा रही है एंड टाइम पर एग्जाम हो नहीं पा रहे हैं, डेट आगे बढ़ाई जा रही है। इस कारण से mp board ये सोच रहा है कि हम प्री बोर्ड एग्जामिनेशन ना करवा के जो प्री बोर्ड जैसे ही क्वेश्चन पेपर बना के बच्चों को दे देंगे, जिससे कि उनकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद फरवरी में आपको बोर्ड एग्जामिनेशन देने, फर्स्ट वीक में आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं रहेगा। साथ में इस अपडेट में आपको ये भी बताया जा रहा है कि अभी आपकी जो दिसंबर में अर्धवार्षिक परीक्षाएं होंगी उसका जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो भी बोर्ड एग्जामिनेशन के पैटर्न पर ही आएगा। पर अभी तक ये चीज़ साफ नहीं हुई है कि आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में पूरा सिलेबस आएगा या फिर अर्धवार्षिक का जितना होता है उतना ही आएगा, क्योंकि प्री बोर्ड तो आपके हो नहीं रहे हैं। एंड अगर ये बात कर रहे हैं कि बोर्ड एग्जामिनेशन के पैटर्न पर ही आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर बनाया जाएगा, तो इस हिसाब से तो आपका पूरा सिलेबस आना चाहिए, पर इसका अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं आया है, वो मैं आपको आगे पता करके बता दूंगा। वैसे तो आपके अर्धवार्षिक में उतना ही सिलेबस आएगा जितना कि आपका Academic Calendar में दिया हुआ है। एंड रही बात प्री बोर्ड की, तो एग्जाम तो आपके होने नहीं है, पर एग्जाम की जगह आपको वैसे के वैसे प्री बोर्ड के पेपर बना के दिए जाएंगे, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। एंड जो पेपर रहेंगे वो विमर्श पोर्टल पर आ जाएंगे, तो जो बच्चे प्राइवेट स्कूल से हैं वो भी वहाँ से डाउनलोड करके इन पेपर से प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी ये जो अपडेट है वो मैक्सिमम तो गवर्नमेंट स्कूल्स की है, क्योंकि जो प्राइवेट स्कूल्स है वो तो प्री बोर्ड करवा भी सकते हैं, उनके ऊपर कोई भी बाउंडेशन नहीं होती है। अगर उनके एग्जाम त्रैमासिक अर्धवार्षिक टाइम पर हो जाते हैं, दिसंबर का टाइम बच रहा है, जनवरी का बच रहा है, तब भी वो प्री बोर्ड करवा देते हैं, बिना गैप के वो करवा देते हैं, उनको कोई भी दिक्कत नहीं है। तो अगर आप प्राइवेट स्कूल से हैं तो, तो आपकी प्रैक्टिस हो ही जाएगी। बाकी जो गवर्नमेंट स्कूल से हैं वो अपना पेपर देख नहीं पाएंगे कि बोर्ड एग्जामिनेशन में उनको कैसा क्या टाइम मैनेज करना है, क्योंकि पूरा सिलेबस का पेपर आएगा, टाइम आपके पास ढाई से तीन घंटे ही रहेंगे, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग प्रैक्टिस कीजिएगा। आपके अकॉर्डिंग प्री बोर्ड होने चाहिए या फिर नहीं होने चाहिए, कमेंट करके जरूर से बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।